What is the best way to spend your golden boot medals in the new Clash with Haaland event? इस इवेंट के अंदर हमको काफी सारे रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं, उसमें से दो स्पेशल रिवॉर्ड्स हैं spiky ball and football queen. इनके बीच में से कौन सा बेस्ट पिक होगा और साथ ही में बाकी जो रिवॉर्ड्स हैं उनमें से कौन से रिवॉर्ड्स आपको लेना यहाँ पर कंसीडर करना चाहिए। सारे टाइप्स के प्लेयर के लिए वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो इवेंट ट्रैक है उसे कंप्लीट करने के बाद मिलेंगे ये golden boots and total amount of golden boots जो आपको मिलेगा वो है 3100 फ्रॉम the event track. इसके बाद आपको 1560 एक्स्ट्रा बोनस ट्रैक से मिलेगा, तो in total as a free to play player आप लोग यहाँ पे 4660 मेडल्स यहाँ पे अर्न कर सकते हो। और अगर आप इवेंट पास बाय कर लेते हो तो आपको यहाँ पे 9660 मेडल्स मिल जाएगा, जो कि ऑलमोस्ट यहाँ पे double. Spiky ball and football queen को एज अ स्पेशल रिवॉर्ड देख रहे होगे, तो इसमें से पहला ऑप्शन जो है spiky ball, ये बहुत ही बढ़िया इक्विपमेंट है guys and I think giant gauntlet के साथ ही होने वाला अपना अपकमिंग कॉम्बिनेशन रहेगा एंड इसलिए यहाँ पे spiky ball is the first thing जो आपको लेनी चाहिए। पर जैसा कि आपको पता है हर इक्विपमेंट तीन महीने के अंदर अपने ट्रेडर शॉप में 1500 जेम्स में आ जाता है, तो सेम तरीके से यहाँ पे अपना जो स्पाइकी है वो भी आ जाएगा। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे spiky ball को स्किप कर देते हो तो आपको तीन महीना वेट तक करना पड़ेगा और आपको 1500 जेम्स भी देना पड़ेगा, जो कि उन लोगों के लिए वर्थ it नहीं होगा जो कि spiky ball को इंस्टेंटली यूज करना चाहते हैं। On the other hand guys football queen जो स्किन है ये देखने में काफी बढ़िया है और ये स्किन कभी भी रिटर्न नहीं करने वाली है for free to play player. Spiky ball तो 1500 जेम्स में रिटर्न करेगा पर ये कभी रिटर्न नहीं करेगी, इसलिए यहाँ पे ये चीज स्पेशल और रेयर बन जाती है। तो जो लोग डेकोरेशन एंड स्किन कलेक्शन करते हैं उनके लिए ये ऑप्शन बेटर हो सकता है। लेकिन गाइज एक चीज ध्यान रखना, अगर आपके पास ऑलरेडी प्रीवियस इवेंट से कोई स्पेशल क्वीन की स्किन है, जैसे मेरे पास घोस्ट क्वीन है लेजेंडरी वाली, तो इसे लेना फिर टोटली वेस्ट हो जाएगा, तो ये चीज ध्यान रखना। एंड अब बात करें नेक्स्ट यहाँ पे स्पेशल चीज की, तो यहाँ पे तीन तीन स्पेशल हमको डेकोरेशंस मिल रहे हैं जो कि हैं अपने ये गोल्डन बूट एंड अपना ये बेस्टेस्ट बॉल जो भी लिखा है ये, और एक ट्रॉफी हमको ये मिल रही है। तो जो लोग यहाँ पे डेकोरेशन कलेक्ट करते हैं उनके लिए ये सबसे बेस्ट वैल्यू रिवॉर्ड्स होंगे, क्योंकि ये एकदम रेयर चीज भी है, कभी ये रिटर्न भी नहीं करेंगे, तो ये आप लोग स्ट्रेट अवे पिक कर सकते हो। अब बेस्ट वैल्यू की बात करें हम नॉर्मल प्लेयर्स के लिए, तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको एपिक इक्विपमेंट लेना चाहे आपने इवेंट पास लिया हो चाहे नॉर्मल प्लेयर हो। एपिक इक्विपमेंट को लेने के बाद सबसे ज्यादा वैल्यू जो मिलती है आपको गाइस वो मिलती है ओर्स से। और अगर आपके पास बहुत सारे मेडल्स बचे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सारे के सारे स्टारी ओर्स, ग्लोई ओर, जितनी लिमिट है सब के सब बाय कर लो। स्टारी ओर तो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, लेकिन अगर आप फ्री टू प्ले प्लेयर हो, आपके पास लिमिटेड मेडल्स हैं, तो आप लोग यहाँ पे गाइस ग्लोई ओर के लिए जाइएगा, because glowy ओर हमेशा एक बॉटल नेक क्रिएट करते हैं। एंड अगर आप कोई एपिक इक्विपमेंट मैक्स करने का प्लान नहीं कर रहे हो तो glowy ore is the best option and सबसे ज्यादा वैल्यू इसी रिवॉर्ड की आपको मिलेगी। एंड लास्ट में आप लोग शाइनी ओर भी ले सकते हो अगर आपके पास कुछ मेडल्स बच जाते हैं। अब बात करें र्यून्स एंड बुक्स की, तो भाई ये जो र्यून्स एंड बुक्स है ना, ये बेसिकली आप लोग गोल्ड इकट्ठा कर सकते हो, टाइम आप वेट कर सकते हो, तो इनको लेना एकदम वेस्ट होगा मेरे हिसाब से। लेकिन एक बुक जो कि काफी सस्ती मिल रही है, बुक ऑफ हीरो, तो इसको आप लोग ले सकते हो अगर आपके हीरोज जो हैं रश हैं भाई, because ये बाकी बुक से कंपैरिजन में हाफ रेट में आपको मिल जाएगी, हाफ मेडल्स में मतलब।
एंड ये जो बाकी बुक्स हैं इनको तो बिल्कुल भी आप मत लीजिएगा, ये मेरा सेशन है। बाकी जो अपने रेस्ट ऑफ द पोर्शंस की बात है, वहां पे दो पोर्शंस हैं, एक अपना रिसर्च पोर्शन और एक बिल्डर पोर्शन, जो कि लेना वर्थ इट है इन माय ओपिनियन। इसके अलावा सारे पोर्शंस मेरे हिसाब से वर्थ इट नहीं है। अब गाइस कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताना आपने यहाँ पे क्या पिक किया, spiky ball या फुटबॉल क्वीन, या फिर आप इवेंट पास वाले हो, आपने दोनों ही लेने का प्लान किया है। कमेंट सेक्शन में बताना जरूर आप लोग क्या लेने वाले हो अपने मेडल्स के साथ।